राम राम जी, Radhe ki Rasoi में थारो स्वागत है। मैं आज मिट्टी को चूल्हो बनाकर उनको ऊपर भगवान को कार्तिक पूर्णिमा ने प्रसाद बनायो है। तो Radhe ki Rasoi में थाना आज एक नयो वीडियो मिलेगो देखना है। या चूल्हा की मैं पूजा कर रही हूँ, मिट्टी से चूल्हो तैयार करो है। वो चूल्हा की पूजा होने के बाद ही नयो चूल्हा पे भोजन बना है। तो मैं आज कार्तिक का ठाकुर के लिए बहुत बढ़िया से प्रसाद बनाऊंगी, तो थे उन्हें देखियो, थाने पसंद आवे तो लाइक जरूर कर जाओ, एक भगवान का नाम पर लाइक जरूर करियो प्रसाद देख के, और सब्सक्राइब नया आयो तो और पुराना हो तो कमेंट करके मैंने बताया मेरा वीडियो क्या को लगे। साथ में बता दूं थाने ये तुलसी की काष्ठ है, जो तुलसी अपनी सूख जाए है उन्हें एकत्रित करता जाओ और लास्ट में उन्हें एकत्रित करने के बाद उनको ऊपर भगवान को भोग प्रसाद बनाओगा। तो कई कई जन्मा को जो भोग प्रसाद में आपा त्रुटि करा हाँ उनसे बहुत फायदो मिलेगो। यह जानकारी मैं थाने दे रही हूँ कि मेरो एक और चैनल चल रहा है आपनो राजस्थानी कल्चर एंड आर्ट, ऊपर मैं कहानी कथा भजन ये सब डालू हूँ। तो ये पर मैं दूध चढ़ाई हूँ, दूध का अंदर जो नॉर्मल खीर बना हाँ उस तरीका से ही धुला हुआ चावल, और शुद्ध ध्यान रहा जब तक पीतल का बर्तन हो तो पीतल का बर्तन में ही अपन भोग प्रसाद बनाना है, नहीं होने पे स्टील का भी ले सकूँ हूँ। तो ये मैं, मैं काजू डाल दी हूँ और इलायची डाल दी और पूरो पक के तैयार है एकदम चावल अंदर से। तो खीर बढ़िया से बन चुकी है। केसर डाली हूँ, और भी कोई थे मेवो मिठाई कुछ डालना चाहो तो डाल सको हो, इलायची है और चीनी डाल के देखो एकदम तैयार हो चुकी है खीर, पूरा चावल फूल के तैयार है। तो मैं अठे ही खीर ने एकदम भोग के लिए उतार के रख दे रही हूँ। अब मैं चढ़ाई हूँ कढ़ाई वापस से। तो ये कढ़ाई में मैं डेढ़ चम्मच घी की डाल दी हूँ और ई घी ने पूरो गर्म करके ई का अंदर भगवान ने सिंघाड़ा का आटा को जो हलवो बना है वो बहुत अति प्रिय है प्रसाद कार्तिक का महीना में। तो मैं सिंघाड़ा का आटा को हलवो बना रही हूँ। तो इन्हें हल्को ही सेकनो है, ज़्यादा नहीं सेकनो है। यो सीख चुकी है, लगभग दो से ढाई मिनट सेकने के बाद में तुरंत इनके अंदर पानी डालना है, पानी गर्म देना है हल्को हल्को करके। बहुत बढ़िया से हलवो प्रसाद तैयार होगो। तो ये तैयार हो चुकी है। इनके अंदर मैं डाल रही हूँ तो गुड़ डालना है या तो या थाने मिश्री डालनी है। तो मैं मिश्री दरदरी कर रखी है कि सब चीज़ दिखाने से वीडियो बहुत ज़्यादा लंबो हो जातो तो कोई देखना पसंद नहीं करे। तो मैं वो हलवो बन के तैयार है। अब साथ में मैं एक चढ़ाई हूँ टोपियो, वो मैं घी डाली हूँ, सब चीज़ घी में तैयार करनी है। और ये मैं, मैं आलू की सब्जी बना रही हूँ। नॉर्मल जो डेली सब्जी बनाओ हाँ उसी तरह सिर्फ तेल की जगह घी काम में लेना है। तो मैं घी से सब्जी बना के तैयार कर ली हूँ, या आलू की सब्जी बनाई हूँ मैं, और कोई सब्जी नहीं बनाई हूँ।
तो सारा मसाला देने के बाद में वही गर्म पानी देकर मैं इनका अंदर, और यह सब्ज़ी भी मेरी लगभग रेडी हो चुकी है। ये देखो कितनी बढ़िया से टूट रही है, मध्यम आंच में पक पक के। अब फिर से मैं घी चढ़ाई हूँ कढ़ाई के अंदर, और मैं नॉर्मल जो पूड़ी को आटो लगा वहाँ आपा पहले भी मेरी बहुत रेसिपी दी हुई है पूड़ी वगैरह की, तो उन तरीका से मैं नॉर्मल आटो लगाई हूँ। और आटो लगाने के बाद में मैं घी का अंदर ये पूड़ी बेल बेल के सब उतार रही हूँ। तो भगवान को प्रसाद ई तरीका से ज़रूर बनाना चाहिए, बहुत बहुत मतलब पुण्य मिले, बहुत फल मिले और बहुत सुख समृद्धि और शांति भगवान बना के रखे घर के अंदर। तो तुलसी की जो बार बार बात बता रही हूँ, तुलसी की जो अपनी काष्ठ हो है, जो समिधा हो है, तो वो सूखी हुई तुलसी ने व्यर्थ नहीं गवाया करो। उसे बत्ती भी बने हैं, मैं मेरा वीडियो डालूंगी, बत्ती का बना के भी दिखाऊंगी थाने। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो बर्बाद नहीं जानी चाहिए। तो यह अब मेरे भोग प्रसाद पूरा बन के तैयार है, यो हलवो बन के तैयार है, या सब्जी बन के तैयार है और अठे खीर भी बन के तैयार है और पूड़ी भी। तो प्रसाद पूरा एकदम रेडी हो चुकी है। तो मैं थाली तैयार कर रही हूँ। तो अब साथ में मैं खीर डाल दे रही हूँ। खीर डालने के बाद पूड़ी रख दे रही हूँ और साथ में ध्यान रहे हर भगवान का प्रसाद में तुलसी अवश्य डालियो। तो मैं यह थोड़ी छोटी सी थाने जानकारी दी हूँ, मने लाग रहा है कि थाने ज़रूर पसंद आओगी यह जानकारी मेरी। तो अगर पसंद आ जाए तो एक लाइक ज़रूर कर दियो और सब्सक्राइब करना मत भूलियो, ज़रूर करियो।